दोस्तों क्या आपको पता है कि जो फाइल हम इंटरनेट से डाउनलोड करते हैं, वो कहां पर सेव होती है, या पिर क्या आपको पता है कि जो फाइल हम इंटरनेट से डाउनलोड करते हैं, चाए वो किसी एप फाइल हो, चाए एपिके फाइल हो, चाए इमेज फाइल हो, चा आपर पिछले कुछ वीडियो में कमेंट आये थे किसी फाइल को डाउनलोड करने पर कहां से होती है लेपटॉप में डाउनलोड एप कहां पर जाता है पिडियो फाइल कहां से होती है वेगरे वेगरा तो इस वीडियो में हम यहीं दिखेंगे तो यहां पर दिखेंगे सबस इसी folder में अपने video file को save कर सकते हैं, या फिर किसी भी download file को save कर सकते हैं, इसका जवाब है बिल्कुल नहीं, हम इसे change भी कर सकते हैं, तो फिलाल क्या है कि direct हम किसी भी browser से कोई भी file download करते हैं, चाहें वो app हो, चाहें वो video हो, चाहें वो image हो, वो सभी जाता है यहाँ पर, यानि कि download वाले folder में, अब यह folder कैसे मिलेगा, simple है, this PC को open कीजिए, उसके बाद से यहाँ पर direct download वाला folder मिल जाता है, इस side में भी download वाला folder मिल जाता है, अब एक बात और है, कि आप लोग को download वाला folder रूड़ने में, जो है problem हो रही है, तो आप simply इसका shortcut बना सकते हो, shortcut बनाने के लिए simply download वाले folder पर click कीजिए, इस पर right click कीजिए, और यहाँ पर so more option पर click कीजिए, उसके बाद से यहाँ पर send पर click कीजिए, and इसको desktop create shortcut पर click कीजिए, इसका जो shortcut है, वो आ कहाँ पर मिल जाएगा desktop, ठीक है, अब बात यह है, इस shortcut का आप इस्तमाल कहाँ पर करेंगे, इस shortcut कर सकते हैं, जैसे कोई भी file अगर आप download करते हो, तो directly आप जाकर इससे open कर सकते हो, ओके, अब चलिए, एक दूसरी बात कर लेता हूँ, कि यह जो shortcut है, इसे हम delete कर सकते हैं, बिल्कुल delete कर सकते हैं, simply पर click कीजिए, और इस पर delete कर दीजिए, जो delete होजिए, फिससे आप बना सकते हैं, एक बात और, कि क्या हम अपने जो download की गई file है, उसका location चेंज कर सकते हैं, definitely कर सकते हैं, simply अगर माल लिए कि आपको Google से कुछ भी download करना है, तो simply आपको यहाँ पर यहाँ पर इमेज डाउलोड करना है, तो simply यहाँ पर यहाँ पर कोई website सेर्च करेंगे, जैसे कि यहाँ पर pixel की कई सरी website होती है, pixel जहां से हम यहाँ पर फोटो वेगरा डाउलोड कर सकते हैं, तो pixel, video यह फोटो कुछ भी हम यहाँ पर simply सेर्च कर लेंगे, यहाँ पर images पर ह लेते हैं, आपर image का option यहाँ पर दिया जा रहा है, simply हम चाये तो इसकी website पर भी जा सकते हैं, अब यहाँ पर इमान लिए कि यह image हमें सेव करना है, अपने computer में PC में, लेप्टोप में, या फिर हमारे मतलब mobile में ही, mobile phone में, smartphone में, यहाँ पर right click करना है, और यहाँ पर option दिलत आ चुका है, simply आप यहाँ पर save button पर मैं click करूगा, तो यह file save हो जाएगी, हम इसको change कर सकते हैं, जरू नहीं है कि हम चाहते हैं, कि इसे किसी और folder रखे, तो मैं यहाँ पर जाता हूँ, मैंने यहाँ पर video computer footage के नाम से यहाँ पर एक folder मनाया हुए, इस पर click करते हैं, और यह यहाँ पर जाकर हम इसे save कर देंगे, हम चाहें तो इसका file का name भी change कर सकते हैं, simply हम यहाँ पर जाकर इसको यहाँ पर लिख देते हैं, hhhand.jpg, यहाँ पर save button पर click करेंगे, तो यह file हमारी वहीं पर save होगी, जहाँ पर हमने save किया, यानि कि यह देखिए, यहाँ पर उपर द के file को कहाँ पर save किया जाता है, या फिर कहाँ पर by default save होता है, इंटरनेट से download होने वाले जो file होती है, उसको आप अपने मन पसंद लोकेशन पर कैसे save कर सकते हैं, फिलहाल इस video में इतना है मिलते हैं, किसी next video में तब तब के लिए, जैहिन, बंदे मात्रा.